soan papdi के दिन आ गए। आप किसी के घर दिवाली विश करने जाएं या ना जाएं, लेकिन सोन पापड़ी आपके घर दिवाली विश करने जरूर आती है। सोन पापड़ी एक दान है जिसे देने में कोई संकोच नहीं करता। सब दिल खोल के सोन पापड़ी दान देते हैं दिवाली पर। खाने का तो पता नहीं, लेकिन हाँ सबसे ज्यादा बिकती जरूर है। कितना बिक रही है, इसका बिकना कितना और बढ़ने वाला है, आखिर आई कहां से ये सोन पापड़ी? अगर इसे वापस वहीं भेजना चाहते हैं ना तो देखिए ये वीडियो। मैं मानसी हूं आपके साथ ऑन ABP LIVE Podcasts लेकर दिवाली स्पेशल देखा अनदेखा इंडिया डेडिकेटेड टू सोन पापड़ी। एक रिपोर्ट पढ़ी भाई मैंने जिसमें ये लिखा था कि सोन पापड़ी कितना बिकती है हमारे भारत में और आने वाले सालों में ये और कितना बिकेगी। 2013 से 2016 तक ये रिसर्च की गई मार्केट ट्रेंड्स में और ये पाया गया कि 2017 में Indian soan papdi market dollar seventy three million का था और ये 2023 तक 12% की ग्रोथ लेगा, यानी 2023 तक डॉलर 149 मिलियन का हो जाएगा। यस डेफिनेटली आप सोच रहे होंगे कि कौन खाता है इतना सोन पापड़ी, कौन खरीद रहा है। एक तो इसके डिफरेंट फ्लेवर्स की डिमांड इंडियन कंज्यूमर्स में बढ़ी है, दूसरा मिडिल क्लास पॉपुलेशन जिनमें इसकी डिमांड है। इसकी ज़्यादा शेल्फ लाइफ भी इसकी डिमांड को बढ़ाता है। इसके अलावा सोन पापड़ी मैन्युफैक्चरर्स अब शुगर फ्री सोन पापड़ी भी ले आए हैं for health conscious consumer base, जो इंडियन सोन पापड़ी मार्केट को इन्फ्लुएंस करेगा। कुल मिला के सोन पापड़ी कितनी ही पुरानी क्यों ना हो जाए, लेकिन खुद को अप टू डेट रखने में ना नंबर वन है। वैसे ये कितनी पुरानी है और आखिर कहां से आई है, ये आपको आज जरूर से बताते हैं। सोहन पापड़ी कह लीजिए, सान पापड़ी कह लीजिए, शोम पापड़ी, पतीसा, it's a popular dessert in the Indian subcontinent. Soan papdi का कोई कंफर्म्ड ओरिजिन तो नहीं है, but it is believed to have originated in the western state Maharashtra, India में। महाराष्ट्र में इसका ओरिजिन देखते हैं। ये तो हुआ एक ऑप्शन, दूसरा भी है। कुछ कलिनरी एंथ्रोपोलॉजिस्ट का कहना है कि ये जो वर्ड है ना सोन, that has a Persian origin. ये पर्शिया से आया हुआ वर्ड है और ये टर्म आया है सोहन पाशमाकी से। तीसरी ओपिनियन भी है सोन पापड़ी के ओरिजिन को लेकर, और वो ये कहती है कि सोन पापड़ी राजस्थान, यूपी, पंजाब, वेस्ट बंगाल यहाँ से बना और पॉपुलर हुआ। ऐसी हुई दिखती हुई बिल्कुल रिजेम्बलेंस खाती हुई मिठाई चाइना में भी मिलती है जिसका नाम है ड्रैगन्स बियर्ड कैंडी। कोरिया में कहते हैं कुलतराई और पर्शियन में पाशमाकी, जिससे बनी टर्किश पिस्मानिया। सोन पापड़ी जैसी इनकी भी क्यूब शेप होती है, या हम ये कह सकते हैं कि टर्किश पिस्मानिया की जैसी सोन पापड़ी की स्क्वायर शेप होती है। फ्लेकी टेक्सचर होता है, बहुत ही क्रिस्प टेक्सचर होता है, लेकिन पहले से ऐसे डब्बों में क्यूब शेप में नहीं बिकती थी, पहले लूज बिकती थी रोल पेपर कोन में। वो तो अब मॉडर्न एरा में प्रोडक्शन के डिमांड की वजह से डब्बों में क्यूब फॉर्म में फिट की गई है। अच्छा, सोन पापड़ी भी ना काफ़ी हद तक पतीसा से मिलती जुलती है, अगर आपने दोनों खाई है तो। कहते हैं पतीसा जो कि ज़्यादा डेंस है, वास्तव में भुना हुआ बेसन, घी, चीनी से बनी एक बर्फी या फज है। भारतीय कैंडी फ्लॉस से और राजस्थान की राजस्थानी फेनी से भी मिलती जुलती है ये। बस फर्क इतना है कि फेनी मानसून के उत्सवों में काफ़ी पॉपुलर है, हल्के धागों में खींचे गए आटे चीनी का ये एक मिश्रण है। सो कुल मिला के जहां से पॉसिबिलिटीज हो सकती थी सोन पापड़ी के पैदा होने की, वो तो मैंने आपको बता दी। बाकी हमारी यही कामना है कि आपके घर दिवाली पर खुशियां, समृद्धि सब आए, लेकिन सोन पापड़ी ना आए। <laughs> हैप्पी दिवाली। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें टू ABP LIVE Podcasts.